नमस्काल मित्रों, गयत्री कोले जेवं, गयत्री विद्यामंदिर उच्छ मालिमी विद्याले सांचोर की ओनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है। प्यारे विद्यार्थियों, आज हम प्रार्थना समाज की बारे में पढ़ेंगे। प्रार्थना समाज की इस्ताथ्ना 1866 में की थी। ठीक, इससे भी पेले 1819 में माराष्ट में प्रात्मा समाज की इस्ताथ्ना की लिए थी। लेकिन यह ज़्या प्रभावी है वो नहीं हुए। अब प्रात्मा समाज का उद्देश्य क्या कारिक है। तो देखिए। प्रात्मा समाज है। यह भागवान के प्रति, इश्वर के प्रति, निर्भुण उपासना पर बद्देट है। निर्भुण का अत्मा है। इश्वर ब्रम है, परब्रम है, परमात्मा है। उसका कोई आखार नहीं है। इश्वर घट घट में विराजमान है। इश्वर की एक इश्वर वादी पददी पर बग देते है। एक इश्वर वादी पर मतलब है कि इश्वर यह कहें उसे बहुदेवाज की रूप में नहीं समझना चाहिए। इसके लगों उने समा सुदार के कारे भी किये थी। समा सुदार में अपने की उस समय समाज में कई तरह की ब्राग दिया थी। समाज में कई तरह की समस्यां से घ्रसिल का समाज और इसकान से समाज में कई विद्रूता हैं वो आयों थी। और वे समा सुदार के कारे में द्यान थे थी। प्राग का समाज दार्विशित्र में एक इश्वर वाज पर बग देता हैं। इश्वर को निर्मोर वाज निराका नामता हैं। इश्वर के तरह किसी भी तरह का कोई भेद नहीं है। इश्वर परग हैं। इश्वर का समाज से जुड़ाव हैं। तो देखिए इस प्रकर प्रात्ना समाज के कई मुख्य उद्देश्यति समाज सुदार के रुख में जिनमें उद्देश सकते हैं। नमबर एक विद्वा विवाह का प्रचार करना। उस समय हमारे समाज में विद्वा इस्त्री को कमजोर निम्नतर मानते थी। और विद्वा इस्त्री के विवाह उनर विवाह को अनुमती नहीं थी। प्रात्ना समाज ने समाज हुदारक में ऐसी इस्त्रियां जिनके अल्पकाल में पते की मर्द्यों गई हैं। उन्हें पुन्ह विद्वा उनर विवाह शुरू करवाह जैं। ताकि वे भी अपना जीवन हैं। अच्छी तरह से वेतित कर सकते। प्राचिन काल में विद्वा इस्त्रियों को शान सौकात से दूर रेकर एक हेय पूर्ण, दुख पूर्ण जीवन ही अपन करना पड़ा था। इस काल से प्रात्ना समाज ने विद्वा पुन्ह विवाय को शुरू करवाया था। दूसरा, जाती पर्था को अज स्विकार करना था। अर्था, प्रात्ना समाज समाज के इस तमाम वेदों का विरूद करता था। जाती पर्था का विरूदी था। उंचनीज के वेदबाब के पक्स में नहीं था। कोई जन्म से स्रिष्ट और जन्म से कमजोर ऐसा नहीं मानते थी। अर्था, जाती पर्था कोई वो अश्विकार हैं किया गया था। तीसरा है, इस्त्री शिक्षा को प्रोथ सान। अर्था, प्रात्ना समाज इस्त्रियों की शिक्षा को बढ़ावा देता है। इस्त्रियों की शिक्षा प्रात्ना समाज की माध्यम से ही बढ़े गई थी। माराश्ट में इस्त्रियों को भी पुरुसों की समान शिक्षा करने का अधिकार था। आगे हैं बाल विवा पर रोप था। पहले हमारे समाज में छोटे छोटे बच्चों की शादियां विवा कर दी जाते थे जो उम्र खेर ने उदने की होती थी उस उम्र में घर की जिमेदारियों का बोज आ जाना थो वे पूंड रूप से विख्षित भी नहीं होगा दे थे इस कान से प्रात्ना समाज ने महरास्ट्र में बाल लिवा पर रोप थाम का कारिय किया था अगला है विवेक पूंड उपासना प्रात्ना समाज का मानना था कि हमें आख मुंद कर कोई गलत या अंद विश्वास वा आड़म परियुकत उपासना नहीं करनी चाहिए हमें हमेशा अपने विवेक मैंड से सोच कर ही कारिय करना चाहिए उपासना करनी चाहिए बहु देवार पर ध्यानना देकर एकिश्वर बाद पर ध्यान देना चाहिए ये प्रात्ना समाज कहता है इसके दब समाज में और भी बहुत सारी कुरितियां थी समाज कई तरह की कुरितियों से अटा पड़ा था कई समाज में से वर्ण थे जिनका समाज में हियतमिस्तान था ऐसे तमाम परगों के लिए प्रात्ना समाज ने समभाव का समांता का बिड़ा उधाया था आत्माराम पांडुरं के साथ साथ केशव चंद्रसेन, नवीन चंद्रराय, मजुंदार जिसी विद्वान ने भी ब्रह्म समाज को प्रोचसान दिया और इस समाज को पुष्पित व पलविक्द करने का बिड़ा उधाया था इसके अलावा प्रार्टन समाज ने समाज में जातीकत बेद, जातीकत बंदनों को, उंचनीच के बेदबाव को समाज करने के लिए अंतर जाती विवा प्रचलित करवाए अर्था उसमें किसी भी वर्ण का, बालक बाली का, किसी भी वर्ण के साथ विवा सम्मंद इस्तापी देवों कर सकते हैं विद्वाओं के लिए उनर विवा सुन करवाया इसके लब मैलाओं की दशा में सुधार करवाया उस समय में मैलाओं को केवल ग्रेहनी तक सिमीद रखा गया था मैलाओं को पुरुशों के अधिन रखते थे, प्राठना समाज ने, मैलाओं में शिक्षा मेला पुरुष की समानता यत्र नार्य पुजनते प्रवंते तत्र देवता जैसे प्राजिन मुल आदश्णों को अपना कर मेलाओं के जीवन में सुधार करवाया था महरास्ट ने उस समय हरिजनों की दशा में कई समस्यां थी अरिजनों का जीवन दुस्तर था तो उन्होंने ऐसे बेदभाग और जीवन चुआ चुद को और जीवन को बदर ले एम समाज के विचारों को सुद करने पर ध्यान दिया था हरी जन अर्थाथ हरी का जन बगवान का जन ने वो दर्शाया प्रात्ना समाज ने निर्गुण दिराकार इश्वर के उपासना एक इश्वरवाद पर बग देते हुए समाज में मूर्ती पूजा को बड़ावाना देकर उन्होंने गरीब समाज के पतीत जरूर्त मन दोगों के लिए कार्य किये थे जिन में अपन देख सकते हैं अनात आश्वर प्राचिन कारों ने ऐसे बहुत से बालग बाले काएं वह मनुश्य थे जिनको गर से बार निकाव दिया गया था उन्हें रोजियों की नहीं बिल पारी थी ऐसे मनुश्यों के लिए ऐसे बालगों के लिए प्राचिना समाज ने अनात आश्रम की वेवस्ता की थी जिसमें अनात बच्चों को खाना खिला जाता रहने की सुमिजा ने जाती पढ़ाई को जाती उम्रत के रुशाप ने अपना जीम जीने का अधिकार दिया जाता था इसके बाल ने रात्री क्वार्ट साथ उस समय में शिक्षक बहुत कमी थी और विशेश तोर से मैलाओं की दिन पर हो गर का काम मजबूरी आधिकार्यस से पाएंग नहीं मिलता था इस कान से प्राग्मा समाज ने ऐसे बेक्षी जो पढ़ना चाहते हैं मैलाएं पढ़ना चाहते हैं ज्ञान प्राथना चाहते हैं उन महिला प्रुशों के लिए रात्री काले को पाट सलाय लगें ताकि रात्री के समयवें दो तिन गड़ें तक बड़ें कर सकें और ज्ञान वाने को बन सुए इसके लवा विद्वा श्रम अर्थाथ विद्वा इस्टियां तो जो थी कि उनके जीवन में कई बार उनको घर से त्यार देते थे ऐसी विद्वा श्रम में जाकर के या विद्वा श्रम में रखा जाता था जहां उनके जीवन में सुदा रहते थी इसके लवा अच्छो दुद्वा चुआ चुआ चुट का बेद्वा मिटाने उंच पीज का बेद्वा मिटाने और इस परश्रता का अंत करने के लिद्वा ने पई सामाजी कालिये को किये थी उस समय में इसाइध धरम का भारत में प्रभाव बढ़ रहा थी और इससी धरम की अद्वा बढ़ अचलातार रहती हमाने सामाजी कुराईया कुरेतीया लोगों के सामने रख रह थी और इस अधरम की और लुगों को जोड रहती ऐसी स्थी में प्राथ्ना समाज ने ब्रह्म समाज की बाती हिंदुओं को वापस अपने धर्म रेने के लिए प्रेजित किया और महादेर दोविन राणाडे जीजु थी उन्होंने इस प्राथ्ना समाज को प्रशिदी दिगाने फलाने फूराने में पर्योग दाने को दिया था गानाडे जीज ने अपना पूरा जीवन राणा समाज के उप्देश्यों के लिए लगा लिया और महाँने समाज सुदार के लिए पून रूप से खारिक किया और इसी का नदीजा 1884 इसमी में दपने इटेशन सोसाइटी तदा विद्वावी पसंद की स्थाफना में उनके अठक प्रयासों से बारते समाज को एक नई शांती और उनका पस्चीम जगत से जुड़ा लोने के बारते हैं भारते सुस्कति में विश्वा से प्रात्न समाज ने वो कारी किया जो ब्रह्म समाज ने बंगलाग में किया था और वो ही कारी प्रात्न समाज ने माराश्ट ने अर्थाथ ब्रह्म समाज और प्रात्न समाज की दोनों ही समाज पास्चा की विचारों का प्रेणा और पास्चा की बीवेग सिदों की पती वाराद की पतिक्रिया का फल था अर था जो पस्ची मी सस्कति पस्ची मी शिक्षा का हमारे उपर जो प्रगाव था उस प्रगाव से वोतो होना और हमारे सस्कति को वापस स्रेश्चा दिलवाना का हमारे उपर ने आई हुई पूरितियों को दूर करवाकर प्रात्ना समाज ने भी समाज को एक नई दिशा प्रदान की थी थेंक यू